आपको सच्चाई बताऊं, मुझे एक भी पॉजिटिव ओपिनियन या फीडबैक नहीं मिला।
नहीं मिला।
पौने दो साल का सफ़र था, वो काफ़ी बहुत दुख भरा दर्द भरा समय था। कितनी बार हम बहुत हताश हुए, निराश हुए कि ये कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे।
हम्म शेयर बाजार कैसीनो है, यहाँ पैसा लगाने वाला हमेशा हारता है।
और कोई मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहा है तो उसको तो जितना आप डिसोसिएट करें और दंड दे सके वो भी कम। मुझे उन्होंने बुलाया और बोला कि हमें माफ़ कर दो, हम ये नहीं कर पाएंगे। मैंने बहुत ही विनती की लेकिन उन्होंने नहीं माना।
तो विपरीत हवाओं के चलते हुए भी आपने मंजिल को हासिल किया।
जी जी। वो बुलाते थे, बात करते थे, स्टॉक एक्सचेंज से जाते थे तो बैठने को मिलता था, लेकिन कोई भी इसके साथ जुड़ने के लिए तैयार नहीं।
हम्म
कहीं जो है आशा की किरण नहीं दिख रही थी।
नमस्कार, the point of view में आपका स्वागत है। मैं हूं सुरेश मानचंदा और आप देख रहे हैं the point of view. आज इस पॉडकास्ट में हम जो चर्चा करने जा रहे हैं वो चर्चा है शेयर बाजार से जुड़ी हुई, वो चर्चा है आपकी जेब से जुड़ी हुई। शेयर बाजार कैसे काम करता है, शेयर बाजार लिस्ट कैसे होती है कंपनी, शेयर बाजार शेयर बाजार के अंदर उस शेयर का मतलब क्या है, ये सब हम जानेंगे। और साथ ही आज हम उस एक शख्सियत से आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं जिसने शेयर बाजार को नई दिशा दी, जिन्होंने शेयर बाजार को ना सिर्फ नई दिशा दी बल्कि SME सेगमेंट को एक नई दिशा दी और एक नए आयाम तक पहुंचाया। कैसा रहा उनका ये सफर और किस तरह की जद्दोजहद उनको भी सहनी पड़ी और किस तरीके का रास्ता उनको अख्तियार करना पड़ा, ये सब हम जानेंगे अजय ठाकुर जी से। अजय ठाकुर जी, स्वागत है आपका the point of व्यू में।
नमस्कार।
अजय जी, आप बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में SME सेगमेंट के को लीड करते रहे हैं। पहली कंपनी SME की जो लिस्ट हुई वो इन्हीं के हाथ से लिस्ट हुई और इन्हीं की देखरेख में हुई। वहां से लेकर के अब तक का सफर, जहां पर तकरीबन एक हज़ार से ज्यादा कंपनियां अब लिस्ट हो चुकी हैं, का सफर कैसा रहा ये हम जानते हैं। अजय जी, सबसे पहला पहली कंपनी जब आपने SME की लिस्ट की उसके बारे में बताइए, और क्या आपने सोचा था कि SME सेगमेंट एक बड़ी छोटी कंपनी, क्या वो भी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जैसे प्लेटफॉर्म के ऊपर पे लिस्ट हो सकती है? क्या उसके भी जो प्रमोटर्स हैं वो बाजार से पैसा जुटा सकते हैं?
देखिए, अगर आप एक सौ पचास वर्षों की यात्रा देखें स्टॉक एक्सचेंज की, तो पहले यहाँ पे बहुत सारी छोटी और मझोली जो कंपनियाँ थी वो भी लिस्ट होती थी।
अच्छा।
लेकिन समय के साथ साथ जो है बहुत सारे नियम में परिवर्तन हुए, लोगों की एक्सपेक्टेशंस बढ़ी और लघु और मध्यम उद्योगों के लिए जो है नियमावली जो थे वो कठिन हो चुके थे और इन्वेस्टर्स का भी उसमें रुझान उतना नहीं रहा था।
तो जिस तरह से गाइडलाइन और जिस तरह से सारे कंप्लायंस नियम कठिन हो चुके थे, तो ऐसा लग रहा था कि जो इस देश के लघु और मध्यम उद्योग हैं जो काफ़ी ज़मीनी स्तर पे काम करते हैं, tier two city, tier three city पे काम करते हैं, उनको कैसे सिर्फ बैंक फंडिंग ही ना मिले बल्कि स्टॉक एक्सचेंज से भी फंडिंग मिले।
हम्म
उसके लिए प्रधानमंत्री के अंतर्गत उस समय डॉक्टर मनमोहन सिंह थे प्रधानमंत्री, उन्होंने एक कमेटी की गठन की थी और उस कमेटी ने बहुत सारे जो थे सजेशंस दिए थे, जिसमें एक जो बहुत महत्वपूर्ण सजेशन था क्या कि लघु और मध्यम कंपनियों के लिए एक SME स्टॉक एक्सचेंज बनाया जाए और उसके नियम जो हो वो काफ़ी आसान हो।
हम्म
जो जब आप SME स्टॉक एक्सचेंज में घुसते हैं तो उस समय उनके नियम काफ़ी आसान होने चाहिए और साथ में जो लिस्टिंग के बाद कंप्लाइंसेस हैं, क्योंकि ऐसा समझा गया कि SME कंपनियां इतने ब, इतने बड़े कंप्लाइंसेस जो मेन बोर्ड के हैं उसको करने में सक्षम नहीं है, तो उसके लिए उसमें कैसे रिलैक्सेशन दिया जाए, कटौती किया जाए और उनको SME प्लेटफॉर्म पर लिस्टिंग करके करने का मौका दिया जाए और वो equity फंडिंग रेज कर सके।
हम्म ठीक है।
तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सेबी से कहा गया कि आप इसके नियम बनाएं। सेबी ने अठारह मई दो हज़ार दस को एक सर्कुलर पारित किया जिसमें उन्होंने नियम बनाए कि SME प्लेटफॉर्म पर लिस्टिंग के क्या नियम रहेंगे। उन्होंने आई सी डी आर रेगुलेशन जो प्राइमरी मार्केट को गवर्न करती है, कोई भी आप इशू लाते हैं, चाहे वो आप SME बोर्ड पे लाते हैं या मेन बोर्ड पे लेके आते हैं, उसके लिए आई सी डी आर नियम है जिसके अंतर्गत ये सारी चीज़ें होती है। तो उन्होंने इसमें भी सारे चेंजेस लाए।
हम्म
एक चैप्टर टेन बी उस समय इंक्लूड किया, वो आज चैप्टर टेन सी हो गया है।
हम्म
तो इसमें कुछ यूनिक उन्होंने कंसेप्ट डाले ताकि रिस्क और रिवार्ड जो है वो बैलेंस रहे।
हम्म
तो उन्होंने क्या किया, इसमें जो नियम बनाए उसमें तीन चार चीज़ें डाली उसमें, हालांकि बहुत सारे उन्होंने रिलैक्सन रिलैक्सेशन किए फॉर एंट्री क्राइटेरिया में और पोस्ट लिस्टिंग कंप्लाइंसेस में काफ़ी ज़्यादा रिलैक्सेशन।
हम्म
लेकिन क्योंकि उन्होंने ये समझा क्योंकि लघु और मध्यम उद्योग हैं, इसमें डिसरप्शंस ज़्यादा होते हैं, तो इसमें जो इन्वेस्टर्स हैं जो समझते हैं सेक्टर को, जिनकी डीप पॉकेट है, जो लंबे समय तक कंपनियों के साथ रह सकते हैं, उनको गाइड भी कर सकते हैं, तो उनके लिए ये सिर्फ खोला जाए।
हम्म
तो इसके लिए उन्होंने लॉट साइज़ का कंसेप्ट लाया और उसमें उन्होंने बोला कि कम से कम अगर किसी व्यक्ति को इन्वेस्ट करना है तो एक लाख रुपये का मिनिमम इन्वेस्टमेंट साइज रहेगा।
अच्छा। ओके।
दूसरा इन्होंने लाया नियम, वो लाया हंड्रेड परसेंट अंडर राइटिंग का।
हम्म
अब अंडर राइटर कौन होते हैं? मर्चेंट बैंकर हो सकते हैं या एसोसिएट्स हो सकते हैं, जिनका काम ये है कि अगर पब्लिक इशू सब्सक्राइब नहीं होती है, अगर पर्याप्त इन्वेस्टर नहीं आते हैं जो इन सारे शेयर्स को सब्सक्राइब करें, तो ये जो है वो बाकी जो बचे हुए शेयर्स है उसको सब्सक्राइब करें।
हम्म हम्म अच्छा।
ताकि ये इशू फेल ना हो। तो ये एक कंसेप्ट उन्होंने इंट्रोड्यूस किया।
ओके।
तीसरा कंसेप्ट जो उन्होंने इंट्रोड्यूस किया वो था मार्केट मेकिंग का कंसेप्ट, क्योंकि आप देखिए स्टॉक एक्सचेंज में की जो नींव होती है वो होती है लिक्विडिटी।
हम्म। राइट।
अगर लिक्विडिटी नहीं है तो उस शेयर का कोई मतलब नहीं रहता है।
बिल्कुल।
तो ऐसा लग रहा था कि कि इनकी जो IPO साइज होगी वो छोटी होगी, तो उसमें पर्याप्त लिक्विडिटी कैसे हो ताकि इन्वेस्टर्स का इंटरेस्ट बना रहे, इन्वेस्टर को एंट्री और एग्जिट मिलते रहे।
हम्म। हम्म।
तो उसके लिए इन्होंने मार्केट मेकिंग का कंसेप्ट का प्रावधान किया।
हम्म। ओके।
और मार्केट मेकिंग में मर्चेंट बैंकर के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई और उनसे ये कहा गया कि आप तीन साल तक आपको मार्केट मेकिंग करना है।
ठीक है।
और उसके बाद एक चौथा प्रावधान लाया इसमें, उन्होंने कहा कि अगर कंपनी बड़ी हो जाती है तो SME प्लेटफॉर्म से मेन बोर्ड पे जा सकती है।
हम्म। हम्म।
तो ये चार प्रावधान थे। अब इससे पहले मर्चेंट बैंकर के ऊपर कभी भी प्राइमरी मार्केट और सेकेंडरी मार्केट की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं आई थी।
नहीं थी, ठीक है।
ओ टी सी आई लॉन्च हुआ था, वो SME प्लेटफॉर्म के चलते ही लॉन्च हुआ था, लेकिन वो बुरी तरह से फेल कर गई थी।
ठीक है।
तो एक वो बैगेज था, ऊपर से ये तीन कंसेप्ट नहीं आए।
हम्म। हम्म।
अब जो उस समय में मार्केट में जो भी इंटरमीडिएरीज हुआ करते थे उनमें ये डर था कि फ़ी तो यहाँ ज़्यादा मिलेगी नहीं और रिस्क बहुत ज़्यादा है, क्योंकि आपको तीन साल तक कंपनियों के साथ जुड़े रहना है, उनकी मार्केट मेकिंग करनी है।
हम्म। हम्म।
रिटेल इन्वेस्टर्स का पार्टिसिपेशन नहीं ज़्यादा रहेगा क्योंकि लॉट साइज़ का कंसेप्ट है।
हम्म।
और तीसरा अंडरराइटिंग, क्या अंडरराइटिंग का फी पर्याप्त होगा कि आप पूरे के पूरे शेयर्स अंडरराइटिंग कर सकें।
हम्म।
तो ये तीन जो थे वो भयानक डरावने प्रावधान जो थे उस समय के इंटरमीडिएरीज और बाकी लोग जितने थे उनके मन में ये था।
ठीक है।
तो इसके चलते जब गाइडलाइंस आई तो हमारी क्या थी, हमने माइलस्टोन्स रखे। हमने बोला कि पहले तो हम जो हैं सेबी से अप्रूवल लेते हैं कि हमें ये SME प्लेटफॉर्म लॉन्च करना है।
हम्म।
तो वो तो हम अप्रूवल, क्योंकि हमारे पास पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर था, हम सारी चीज़ें जानते थे, इस देश के पहले स्टॉक एक्सचेंज थे, तो हमें ये पता था कि हमारे पास वो सारी चीज़ें हैं जो हमें सेबी का अप्रूवल लेने के लिए पर्याप्त है।
बिल्कुल। हम्म।
तो हमने पहले अप्रूवल लिया और सत्ताईस सितंबर दो हज़ार ग्यारह को हम पहले स्टॉक एक्सचेंज बने जिससे SME प्लेटफॉर्म लॉन्च करने का अप्रूवल मिला।
हम्म।
लेकिन उस समय दो हज़ार दस में मैं गया था, SME प्लेटफॉर्म की जिम्मेवारी मुझे दी गई थी।
हम्म।
लेकिन हम दो हज़ार दस से जो है सारे लोगों से मिलते थे, मार्केट में लोगों से मिलते थे, लेकिन मैं आपको सच्चाई बताऊं, मुझे एक भी पॉजिटिव ओपिनियन या फीडबैक नहीं मिला।
नहीं मिला जी।
वो बुलाते थे, बात करते थे, स्टॉक एक्सचेंज से जाते थे तो बैठने को मिलता था, लेकिन कोई भी इसके साथ जुड़ने के लिए तैयार नहीं था।
हम्म। हम्म।
फिर एक इसी तरह एक इवेंट हुआ था, उसमें SME प्रमोटर थे, उसमें लक्ष्मण जी थे, तो लक्ष्मण जी गए थे उस इवेंट में, तो उसमें दो तीन कंपनियां आई थी, तो हमारे पास आई, तो हमने उन्हें मर्चेंट बैंकर से मिलाया।
हम्म
शुरू में मर्चेंट बैंकर तैयार हो गया, तो हमें लगा कि दो महीने में हम ये लॉन्च कर देंगे, क्योंकि हमने अगस्त में ही उनसे मीटिंग आई थी, अगस्त दो हज़ार ग्यारह में।
लॉन्च कर देंगे I P O. अच्छा।
लेकिन प्रॉस्पेक्टस तैयार होते होते वो मर्चेंट बैंकर के चेयरमैन और मर्चेंट बैंकर दोनों को कोल्ड फीट हो गया, क्योंकि मार्केट में कोई भी इन्वेस्टर या कोई भी व्यक्ति जुड़ना नहीं चाहता था या कोई पॉजिटिव फीडबैक नहीं देता था।
ओहो, अच्छा। हम्म
उल्टा उनके जितने भी लोग थे उन्होंने उनको बड़ा नेगेटिव फीडबैक।
नेगेटिव फीडबैक दे दिया। ओह।
तो वो मुझे उन्होंने बुलाया और बोला कि हमें माफ़ कर दो, हम ये नहीं कर पाएंगे। मैंने बहुत ही विनती की, लेकिन उन्होंने नहीं माना।
हम्म
फिर हम घूमने लग गए बड़े निराश में, और हमको मतलब कहीं जो है आशा की किरण नहीं दिख रही थी।
हम्म हम्म
तो इसी तरह खोजते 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 फाइनली जा करके एक यंग लड़का मिला मुझे,
हम्म
और उसका नाम था श्रीपाल शाह, मर्चेंट बैंकर था।
अच्छा।
वो मुझे बोला कि अजय भाई मैं आपके साथ इसमें काम कर सकता हूँ।
हम्म
तो एक आशा की पहली किरण वहाँ जगी थी।
हम्म
फिर हमने एक दूसरी कंपनी से मिले, बी सी बी फाइनेंस करके एन बी एफ सी थी, उनके प्रमोटर को भी हम जानते थे, हम उनसे मिले।
हम्म अच्छा। हम्म
उन्होंने बहुत मुश्किल से जो है हिम्मत दिखाई।
हम्म
फिर हम तीनों बैठे, हम तीनों ने काफ़ी मेहनत की, लेकिन बीच बीच पे वो आता था हिचक, प्रमोटर की तरफ से ये हिचक आता था कि वो सही कर रहे हैं कि नहीं, या वो पहली कंपनी बनने की हिम्मत करे लिस्टिंग के लिए कि नहीं।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन भगवान की बहुत कृपा थी कि फाइनली हम सब लोग और बी एस ई की टीम, हर टीम, चाहे वो लिस्टिंग की हो या रेगुलेटरी टीम हो या आ, हमारे जो आला कमान थे उस समय मधुकनन आशीष चौहान जी हों या लक्ष्मण जी हों, ये सारे लोग जो थे सब पीछे पड़े कि भाई हमको ये SME प्लेटफॉर्म लॉन्च करना है।
हम्म हम्म
और हमने तेरह मार्च का डेट हुआ। अब तेरह को भी लेके भारत में आपको मालूम है बहुत सारे लोगों को उसके वो डेट को लेकर के होता है, लेकिन हमने डिसाइड किया कि जब हम शुभ कार्य करने जा रहे हैं तो डेट भी शुभ ही हो जाएगा।
मिथ है। <laughs> जी। हम्म
और इस तरह से हमने तेरह मार्च दो हज़ार बारह को पहली SME कंपनी लिस्ट कराई।
अच्छा।
तो ये जो इतने पौने दो साल का सफ़र था वो काफ़ी बहुत दुख भरा दर्द भरा समय था।
हम्म हम्म
आ, आ, कितने बार हम बहुत हताश हुए, निराश हुए कि ये कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपके चाहे उसी समय एक मीडिया चैनल पे एक इंटरव्यू भी हुआ था कुछ लोगों का, और वो लोगों ने, सारे लोग बड़े बड़े लोग थे, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, और सारे लोगों ने एक साथ ये बात कहा कि ये SME प्लेटफॉर्म के जो नियम है और सारी चीज़ें, इसमें कोई रिस्क लेना नहीं चाहेगा।
हम्म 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 हम्म
और इतने बड़े लोग जब एक साथ में ये बात बोले तो आपके लिए जो है काफ़ी गट्स होना चाहिए, काफ़ी सख्त दिमाग होना चाहिए, और कुछ करने की तमन्ना ना हो तो आप जो है निराश होकर बैठ जाएंगे।
हम्म हम्म
लेकिन हमने पूरा, मैं ये कह सकता हूँ कि हमारी पूरी जो टीम थी उस समय की, वो सब ने मेहनत की और वो पहला लॉन्च हुआ। तो ये हमारा पहला माइलस्टोन था जो हमने अचीव किया।
तो विपरीत हवाओं के चलते हुए भी आपने मंजिल को हासिल किया।
जी, जी,
तो पहली कंपनी आपकी कौन सी लिस्ट हुई?
वही B C B finance limited वो लिस्ट हुई थी तेरह मार्च दो हज़ार बारह को।
P C B finance limited, अच्छा, तो ये पूरा फुल्ली सब्सक्राइब हुआ?
ये फुली सब्सक्राइब हुआ। छोटी इशू थी, साढ़े चार करोड़ की इशू थी, फुली सब्सक्राइब हुआ। मर्चेंट बैंकर ने भी मेहनत किया, आ, जो प्रमोटर था उसने भी मेहनत किया, जो उनके अपने सर्किल थे वहाँ पर भी उन्होंने बातें फैलाई, तो वो सब जो थे इन्वेस्टर बन के आए और सबने कंपनी को आ, लिस्ट करा के पार किया। लेकिन उस समय सब्सक्रिप्शन कैसे होती थी, मान लीजिए साढ़े चार करोड़ का इशू है तो मैक्सिमम पाँच करोड़ की सब्सक्रिप्शन होती थी या पौने पाँच करोड़, तो मीन्स टच टू टच हुआ करता था तो वो भी अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज था।
ठीक है।
फिर उसके बाद लिस्टिंग हो गया, तो लिस्टिंग के बाद आपको मार्केट मेकिंग भी करना है।
तो ये तेरह मार्च को ही लिस्ट हुई?
तेरह मार्च दो हज़ार बारह को सुचारू रूप से वो लिस्ट हो गई,
लिस्ट हो गया। तेरह मार्च से दो हज़ार बारह से लेकर के अब तक का जो सफ़र है SME I P Os का और SME सेगमेंट का, वो जर्नी आप कैसे देखते हैं?
देखिए, तेरह मार्च दो हज़ार बारह को तो हमने पहली पहले सीढ़ी पे पैर रखा था, लेकिन हमें मालूम था कि ये जो पहली सीढ़ी ये कुछ नहीं है, अभी तो बहुत सारी मंजिल तय करनी है।
हम्म। हम्म।
क्योंकि आपको देखिए, जो दुनिया में सबसे मुश्किल काम होता है ना, वो होता है कि लोगों का नज़रिया बदलना, और सबसे ज़्यादा समय नज़रिया बदलने में लगता है।
हम्म। हम्म।
जब हमने ये शुरू की थी तो हमारे पास मर्चेंट बैंकर नहीं थे, हमारे पास इन्वेस्टर कम्युनिटी नहीं थी जो इसको पॉजिटिवली देखे।
हम्म।
तीसरा, हमारे पास कंपनियां नहीं थी।
हम्म।
अब आपको पता है इस देश में जो है बैंक फाइनेंस तो लोग समझते हैं, लेकिन equity फाइनेंसिंग स्पेशली वो अगर SME कैटेगरी में आता है तो उनमें ये समझदारी नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इवन जो उनके एडवाइजर्स हैं वो भी नहीं समझते हैं, और कहीं ना कहीं फियर ऑफ कंप्लाइंसेस रहता है उनके दिमाग में कि भाई ऑलरेडी कंप्लाइंस करना पड़ता है, लिस्टिंग के बाद और बहुत ज़्यादा कंप्लाइंस करना पड़ेगा, हम लोगों की नज़र में आ जाएंगे तो और सारे प्रॉब्लम्स अराइज होंगे। दूसरा, उनको ऐसा लगता है कि भाई वो तो अथाह समुद्र है, उसमें हम जाएंगे तो कहीं हम फंस ना जाएं। तो ये सारी चीज़ें होती है। हम जो थे इवेंट्स के हिस्से बने, हमारे पास इवेंट मैनेजर्स आते थे, वो बोलते थे कि हम कॉर्पोरेट इवेंट कर रहे हैं या फाइनेंशियल लिटरेसी के ऊपर इवेंट कर रहे हैं, आप भी इसके पार्ट बने। तो हम स्पॉन्सर भी करते थे इनिशियली, हम वो इवेंट में भी जाते थे, लेकिन क्योंकि उस समय SME प्लेटफॉर्म के ऊपर कोई ऐसी जागरूकता नहीं थी, तो हमें भी इवेंट स्पॉन्सर मैनेजर्स जो थे वो सिर्फ स्पॉन्सरशिप करने के लिए हमारे पास पहुंचते थे, बड़ी बड़ी बातें करते थे। लेकिन वो हमें जो था उस पैनल डिस्कशन में हमारा नाम सबसे अंत में हुआ करता था।
और जब तक पैनल डिस्कशन होते होते हमारा समय आता था तो ऑर्गेनाइजर्स हमारे कान में आके बोलते थे कि सर हमारा हम देर हो रहे हैं, हम डिले हो रहे हैं, आप अपनी बात को जितनी जल्दी निपटा सकते हो निपटा दो।
हम्म।
तो हम हमें पाँच मिनट का समय मिलता था उस इवेंट में, तो वो बड़ा आ, कष्टकारक था।
हम्म।
तो फिर हमने जो है अपनी कार्यशैली कार्यशैली को में बदलाव लाया और हमने जो है अगर हम इवेंट में जाते थे तो हम पहले से ही मीटिंग्स भी फिक्स कर लेते थे।
हम्म। अच्छा।
और हम उस दिन जाते थे तो हम सुबह सुबह चले जाते थे या रात में चले जाते थे। मीटिंग से पहले सारे प्रमोटर से वापस बात कर लेते थे, उनका टाइम लेते थे, फिर उनकी ऑफिस में जाते थे, घंटों समझाते थे उनको लिस्टिंग क्या होता है सारी चीज़ें, और इवेंट में भी बोल के चले आते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हमने ये सारी चीज़ें चेंज की।
हम्म।
अब इससे ये हुआ कि हम प्रमोटर से मिलने लगे, उनसे सीधी बातचीत करने लगे, कम कम से कम उनके दिमाग में ये बात हमने डालना शुरू कर दिया। तो ये तो हमने पहला काम शुरू किया। दूसरा काम था मर्चेंट बैंकर। अब हर मर्चेंट बैंकर की अपनी लिमिटेशन होती है कि वो एक साल में कितना पब्लिक इशू फाइल कर सकता है।
हम्म।
तो हमारे लिए वो एक दूसरा चैलेंज था कि हम मर्चेंट बैंकर्स को इस सिस्टम में कैसे ऐड करें।
हम्म।
तो हमने उस समय जो छोटे छोटे सिंडिकेट मेंबर थे, जो बड़े मर्चेंट बैंकर के लिए सिंडिकेट मेंबर का काम करते थे, खुद मर्चेंट बैंकिंग नहीं करते थे, उसमें से लोगों को जोड़ा, कुछ लोगों को नए मर्चेंट बैंकिंग लेने के लिए उत्साहित किया।
अच्छा। हम्म। हम्म।
तो पहले हमारे साथ चार पांच मर्चेंट बैंकर जुड़े, जिसमें श्रीपाल साहब जो पहला इशू लाए थे वो तो जुड़े ही, उसके साथ साथ हमारे साथ दीपक शर्मा थे सारथी कैपिटल के, वो जुड़े।
जी। हम्म।
फिर उसके बाद हमारे साथ गौरव जैन थे, वो जुड़े।
हम्म।
उसके बाद हमारे साथ महावीर लुनावत जुड़े।
हम्म।
तो जब पाँच छः मर्चेंट बैंकर का, फिर एक कमल कोठारी जी थे, वो जुड़े।
हम्म।
तो दो हज़ार बारह से लेकर के चौदह तक का जो ये फेज़ था, इसमें हमें मर्चेंट बैंकर लाने की बहुत सख्त ज़रूरत थी, क्योंकि हमारे पास मर्चेंट बैंकर्स नहीं थे।
हम्म। हम्म।
तो ये चार साल दो हज़ार बारह से लेकर के पंद्रह तक जो का जिस जो पीरियड था, उसमें हमने ये पाँच छः मर्चेंट बैंकर जोड़े अपने साथ।
अच्छा।
और ये छः मर्चेंट बैंकर में आ, मतलब समझिए कि ये भगवान की हमारे ऊपर काफ़ी ज़्यादा कृपा है कि हमने इन पांचों मर्चेंट बैंकर में जो फायर देखा, जो जज्बा देखा, वो अतुलनीय था।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ये हमारे साथ भागते थे, वो ये नहीं समझते थे कि सर ने सुबह बोला है जाने के लिए, शाम में बोला है कि रात में जाना है।
हम्म। हम्म।
और मैं बताता हूँ कि हम सुबह तीन बजे उठ के निकलते थे, एयरपोर्ट पे जाते थे, फ़्लाइट लेते थे, ना सोते थे ढंग से ना कुछ, हम फ़्लाइट में सो गए या टैक्सी में सो गए, और हम हर क्लस्टर में जाकर के प्रमोटर से मिलते थे।
अच्छा।
और कितनी बार ऐसा होता था कि हम तीन तीन दिन मिलते थे, दो दो दिन मिलते थे, और एक मैंडेट साइन नहीं होता था, एक प्रमोटर नहीं हिलते थे।
हम्म।
लेकिन मुझे तो फ्रस्ट्रेशन आता था, लेकिन ये मर्चेंट बैंकर्स में जो पैसेंस था मैंने देखा, आ, वो उसकी मैं, मैं जितनी भी तारीफ़ करूँ कम है, क्योंकि उनमें कभी हताशा नहीं आया, वो हमारे साथ जुड़े रहे।
हम्म। अच्छा।
वो ये नहीं सोचते थे कि हमने पैसे खर्चे कर दिए, वो हमारे साथ जुड़े रहे।
हम्म।
और उनके जुड़ने से क्या हुआ कि हम पंद्रह जब हम करीब करीब सात आठ हज़ार कंपनियों से मिल चुके, तो जा कर के हमने पहला माइलस्टोन दो हज़ार पंद्रह में प्राप्त किया जब हमने सौ कंपनी लिस्ट करा ली।
अच्छा, हम्म। अरे बहुत बढ़िया, ठीक है।
अब जब हमने ये सौ कंपनी लिस्ट करा ली तो हमारा उत्साह वर्धन हुआ, हम काफ़ी खुश हुए।
हम्म। हम्म।
बीच में छोटे मोटे एपिसोड हुए जिसमें हमने कुछ कंपनियों पे एक्शन भी लिया था, आ, वो लेना भी ज़रूरी था ताकि हम जो है एक स्मूथ और एक वेल रेगुलेटेड मार्केट क्रिएट करें।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। तो ये क्या इंसिडेंट्स थे?
नहीं, कुछ कंपनियों की शेयर price बढ़ चुकी थी ज़्यादा, तो वो हम देख रहे थे कि वो फंडामेंटल से मैच हो रही नहीं, इसलिए हमने इंक्वायरी किया था।
अच्छा। अच्छा।
तो वो चीज़ें थी, तो हमने वो जहाँ जहाँ पे जो जो चेक्स एंड बैलेंसेस थे वो हम हर जगह पे डालते चले गए।
हम्म। हम्म।
कितनी बार हमने नियमों में बदलाव भी लाया, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को बढ़ाया, ठीक है, और हमने सर्किट वगैरह फिल्टर डाले, तो वो सारे चेक्स एंड बैलेंसेस हम समय समय पर डालते रहे।
हम्म। हम्म।
दो हज़ार पंद्रह में जब सौ कंपनियां लिस्ट हुई तो हम काफ़ी उत्साहित हुए।
हम्म। हम्म।
तब तक आशीष चौहान जी बी एस ई के एम डी बन चुके थे।
हम्म।
उनका ये उनका भी विजन जो था ना, हमारा विजन अलाइंड था।
हम्म।
उनका ये कहना था, हर हमेशा कहते थे कि भाई इस देश में लघु और मध्यम उद्योग के लिए हमें कुछ करना चाहिए एज ए स्टॉक एक्सचेंज। और हम काफ़ी प्रेरणा हम हमको भी वहाँ से भी मिलता था कि वो पीठ पे पीछे खड़े हैं, और हम भी इसलिए काफ़ी मेहनत करते थे, काफ़ी मेहनत करते थे कभी, और उन्होंने किसी चीज़ के लिए कभी रोका टोका नहीं।
हम्म।
तो ये जब सौवीं कंपनी लिस्ट हो गई तो हम काफ़ी मोटिवेटेड और चार्ज अप हो गए, और हमको लगा कि अब जो है हम सक्सेस की तरफ काफ़ी आगे बढ़ रहे हैं।
हम्म।
समय समय पे जो झटका मिलता था मिलता था, वो तो part and parcel of anything है, लेकिन इसने एक जो है SME प्लेटफॉर्म को एक नया आयाम दिया, ये चल सकता है।
हम्म। हम्म।
सौ कंपनी तक लोग इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं थे कि SME प्लेटफॉर्म चल भी सकता है।
चल भी सकता है, हाँ।
अब उन्होंने ये मानना शुरू किया कि ये चल सकता है।
तब तक रिटेल इन्वेस्टर की एक्टिवली पार्टिसिपेशन नहीं।
नहीं, रिटेल इन्वेस्टर्स की पार्टिसिपेशन भी थी, क्योंकि सेबी की जो डेफिनेशन है रिटेल इन्वेस्टर की, अगर आप दो लाख के नीचे इन्वेस्ट करते हो तो रिटेल इन्वेस्टर है।
अच्छा।
उस समय जो पार्टिसिपेशन थी सिर्फ दो वर्ग से आ रही थी, एक एच एन आई से आ रही थी और दूसरी रिटेल से आ रही थी।
हम्म। हम्म।
इसी दो का पार्टिसिपेशन था। अभी तक हमने इंस्टीट्यूशनल पार्टिसिपेशन नहीं देखा, इंस्टीट्यूशनल कॉन्फिडेंस नहीं देखा था।
नहीं लिया। अच्छा। हम्म।
दो हज़ार पंद्रह से लेकर के इसमें आया, इसमें एन एस ई भी एक्टिव हो गई, ठीक है, एन एस ई ने भी बोला कि भाई हमको भी SME प्लेटफॉर्म करना है।
हम्म।
तो अब दो स्टॉक एक्सचेंज पैरेलली रन कर रहे थे। तीसरा उसी time SEBI chairperson U K Sinha, उनका वो इस देश में जो है डेमोक्रेटाइजेशन करना चाहते थे कैपिटल मार्केट का, तो वो हर जगह पे सेंटर्स ला रहे थे और SME प्लेटफॉर्म के लिए भी अवेयरनेस क्रिएट करने में सेबी भी हमारे साथ जुड़ी।
हम्म। ओके। हम्म। ठीक है।
अब ये जुड़ने से क्या हुआ कि क्रेडिबिलिटी SME प्लेटफॉर्म की काफ़ी ज़्यादा बढ़ी और ये प्लेटफॉर्म की क्रेडिबिलिटी ज़्यादा बढ़ी तो हमारे साथ और लोग जुड़ना स्टार्ट किए।
हम्म।
तब हमने क्या किया कि इसमें जो है चार्टर अकाउंटेंट, कंपनी सेक्रेटरी जो इस फाइनेंशियल मार्केट में और प्रमोटर के बैकबोन होते हैं, उनको हमने काफ़ी हद तक जोड़ना शुरू किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत सारे मर्चेंट बैंकर ने उनके साथ भी जो है एग्रीमेंट किए कि भाई आप अपनी जगह की, क्योंकि इस देश में इतना बड़ा SME का नेटवर्क है, हर जगह पहुंचना तो संभव नहीं था, तो उन्होंने उनके साथ टाई अप किया और फिर उसको लेके बढ़ना स्टार्ट किया।
बिल्कुल। हम्म।
तो दो हज़ार पंद्रह से लेकर के दो हज़ार सत्रह का जो समय था वो SME प्लेटफॉर्म के बड़े अनुकूल था और हमने दूसरी पड़ाव दो सौ कंपनी की पार की, ठीक है।
हम्म। अरे बहुत बढ़िया। ठीक है।
और इसमें हमने देखा कि दो चार इंस्टीट्यूशन भी सडनली पार्टिसिपेट करने लग गए।
हम्म।
तो दो हज़ार सत्रह तक और चार पांच मर्चेंट बैंकर जुड़े इसमें, जो जिन्होंने पहले उनके बड़े दूसरे मर्चेंट बैंकर के साथ टाई अप किया था, उन्होंने खुद मर्चेंट बैंकिंग आर्म किया, जिसमें होलानी कंसल्टेंसी थे और भी दो तीन लोग थे, उन्होंने वो भी इसके साथ बी लाइन था।
हम्म। हम्म। आ गए। अच्छा।
तो ये लोग इसमें जुड़ना शुरू किए। इंटरैक्टिव से स्टॉक बुक इंटरैक्टिव थे, वो थे, ये लोग सब इससे जुड़ गए।
हम्म।
तो हमारे पास फिर से मर्चेंट बैंकर का जो है ये बड़ा हो गया। दिल्ली में मर्चेंट बैंकर जो एक कुलभूषण पराशर सी सी बी के, वो जुड़े। तो इससे क्या हो गया कि हर सिटी में कुछ मर्चेंट बैंकर क्रिएट हो गए, कलकत्ता से आए हमारे पास इस तरह से। तो कलकत्ता से जैसे ग्रेटेक्स कॉर्पोरेट आया, तो इस तरह से मर्चेंट बैंकिंग बेस हमारा बड़ा होना स्टार्ट हो गया, वो बहुत ज़रूरी था।
हम्म।
लेकिन दो हज़ार अठारह में कैपिटल मार्केट में specially small and mid cap के सेक्टर्स में गिरावट आई, मार्केट ही थोड़ा सा स्मॉल मिड कैप को लेके थोड़ा सा निगेटिव हुआ और उस समय वैल्यूएशन सबकी गिरी।
हम्म। नेगेटिव तो वो। हम्म।
तो थोड़ा जो है ये एक आ, जो है हाँ थोड़ा एक बीच में जो है एक पॉज जिसको कहते हैं, हाँ एक पॉज आया था, एक पॉज आया था, लेकिन हमने मेहनत करना नहीं छोड़ा।
सेटबैक एक किस्म का लगा। अच्छा, स्टॉपेज आ गया ये एक किस्म का। <laughs> हम्म।
और दो हज़ार उन्नीस में जा कर के हमने तीन सौ का पड़ाव पार कर लिया।
हम्म। पार कर लिया। अच्छा।
तो वो हमारे लिए फिर एक बेस बनना स्टार्ट हो गया।
हम्म।
अनफॉर्चुनेटली दो हज़ार बीस में कोरोना आ गया, दो हज़ार बीस इक्कीस में, लेकिन हमने ऑनलाइन वेबिनार के थ्रू जो है हम सबसे कनेक्टेड रहे।
हम्म। ओके।
अगर हम अगर देखें दो हज़ार बीस इक्कीस में तो हमने उस समय भी उतने ख़राब समय में करीब करीब सोलह कंपनियां लिस्ट कराई।
अच्छा।
हमने उस समय नियम भी में भी थोड़ा रिलैक्सेशन किया ताकि ज़्यादा से ज़्यादा SME इसमें इंटर कर सके, फंड रेज कर सके, ताकि उनको एक कंफर्ट लेवल।
हम्म। क्योंकि वो दौर तो काफ़ी स्ट्रगल वाला रहा होगा, because शेयर बाजार जो है वो लगातार डाउन था, उसमें एक करेक्शन थी, एक हैवी करेक्शन हमने देखी, और उस करेक्शन के बाद, उस करेक्शन के दौर के अंदर में शेयर बाजार के अंदर पे इंटरेस्ट बिल्ड करना कि भाई जहाँ पर पूरी दुनिया लॉकडाउन है और वहाँ पर एक कंपनी को लिस्ट करवाना और उसका फ्यूचर क्या होगा किसी को भी नहीं पता था।
काफ़ी स्ट्रगल का था, नहीं, किसी को पता नहीं था। लेकिन इस बात को मानना पड़ेगा कि हमने अपने प्रयास में कभी कोई ढील नहीं दी और हर लोग प्रयास रखते हैं, मतलब ऐसा नहीं था कि।
हम्म हम्म
और सबसे बड़ी बात थी कि जो स्टॉक एक्सचेंजेस थे, मैं कह सकता हूँ कि इस देश में हर भारतीय को ना अपने स्टॉक एक्सचेंज पे गर्व होना चाहिए।
हम्म
इतनी हमने स्ट्रॉन्ग टेक्नोलॉजी डेवलप की है कि इस टेक्नोलॉजी में आप देख लीजिए कि बिना इंटरफेरेंस के लिए इतना कोविड में एकदम समझिए कि पूरा दुनिया पूरी दुनिया रुक चुकी थी, लेकिन हमने स्टॉक एक्सचेंज को रुकने ना दिया।
हम्म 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 बिल्कुल
मेरे ख्याल से सबको इसको सर आंखों पे रखना चाहिए, इतनी बड़ी बात है।
बिल्कुल। और बल्कि मुझे ऐसा लगता है कि जो कोरोना का जो समय आया उसने शेयर बाजार की दशा और दिशा भी बदली है और जो प्रोस्पेक्टिव था वो भी बदला है। और क्योंकि जहाँ पर दो तीन करोड़ डीमेट अकाउंट्स थे वो बढ़ करके तेरह करोड़ हो जाना।
आज तेरह करोड़ हो गए। लेकिन मैं आपको एक ही चीज़ बताता हूँ, देखिए अगर जो व्यक्ति लीडरशिप रोल पे बैठा हुआ है,
और हम्म
देखिए जब हम आ, कुछ खराब गलत हो जाता है तो हम फायरिंग स्टार्ट कर देते हैं, हर तरफ से फायरिंग स्टार्ट।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन कैसे लीडर्स ने जो है, जो स्टॉक एक्सचेंज के मेन लोग थे, उन्होंने कैसे सीमलेसली स्टॉक एक्सचेंज को उस पीरियड में चलाया जो पूरी तरह टेक्नोलॉजी ड्रिवन था।
हम्म हम्म हम्म
हर चीज़ को उन्होंने टेक्नोलॉजी पे, जो बहुत सारे फिजिकल्स काम करते थे उसको भी टेक्नोलॉजी पर शिफ्ट करके और इतनी सीमलेसली चलाई।
हम्म
मेरे ख्याल से वो इतने बधाई के पात्र हैं, उसको उसके मैं आ, मैं उसके बारे में कह नहीं सकता हूँ, क्योंकि हमको जब तक सब कुछ आराम से मिलता है तो हम उसका महत्व नहीं समझते हैं, ठीक है।
हम्म बिल्कुल बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप।
तो वो बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि स्टॉक एक्सचेंज बड़ी सीमलेस चली और सारी सिस्टम सब कुछ चले, जिसके चलते हम सोलह कंपनियों को लिस्ट करवा पाए S M E platform पे उस पीरियड में भी, और उन्होंने अच्छे फंड रेज किए थे।
हम्म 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 ठीक है। हम्म
फिर दो हज़ार बाईस में वो बढ़ता चला गया।
हम्म
आज का मैं आपको समय बता रहा हूँ कि देखिए S M E platform ने वो क्रेडिबिलिटी, वो ऊंचाई मतलब आज के दिन में पा लिया है कि आज आप देखिए पिछले साल एक सौ अस्सी एक सौ नब्बे कंपनियां लिस्ट हुई, आज तक कभी नहीं हुई थी एक साल के अंदर।
हम्म लिस्ट हुई जी, एक साल के अंदर में। हम्म
इस साल भी हम दो सौ ढाई सौ कंपनियों को देख रहे हैं लिस्ट होते हुए।
हम्म
मतलब ये एक अपने आप में SME प्लेटफॉर्म की इवोल्यूशन कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ा इवोल्यूशन हुआ है, जबकि गाइडलाइंस को भी थोड़ा स्ट्रिक्ट किया गया, सारी चीज़ों पे बहुत क्या, लेकिन आज के दिन में SME प्लेटफॉर्म के बारे में पूरी अवेयरनेस है।
हम्म हम्म हम्म
जो हम चालीस हज़ार इकतालीस हज़ार SME प्रोमोटर्स को मिले, जो हमने इतने सारे अवेयरनेस प्रोग्राम किए,
हम्म इतने सालों में आप चालीस पैंतालीस हज़ार प्रमोटर से मिल लिए।
प्रमोटर्स से मिले, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ south
ओके, तो यानी आपके पास पैंतालीस हज़ार केस स्टडीज हैं इस समय पर।
कैसे स्टडीज हैं। और दूसरी बात क्या है कि हमने जो देखा, देखिए इस देश में मैंने देखा स्किल की कमी नहीं है, हर प्रमोटर्स काफ़ी ज़्यादा स्किल्ड है।
हम्म हम्म
अब उसमें थोड़ा सा इनोवेशन और यूनिकनेस और फाइनेंशियल लिटरेसी डाल दिया जाए तो मैं हर हमेशा कहता हूँ कि और उनको थोड़ा सपोर्ट किया जाए तो मेरे ख्याल से वो दिन दूर नहीं है जिस दिन हम दस ट्रिलियन डॉलर economy पे बड़े आराम से बहुत जल्दी प्रवेश कर सकते।
हम्म अच्छा, आपने तो मोदी जी से आगे का एक स्टेप ले लिया है कि पाँच ट्रिलियन से दस ट्रिलियन डॉलर की economy
हाँ, क्योंकि हम ऑलरेडी साहब हम ऑलरेडी चार सवा चार ट्रिलियन डॉलर पे तो पहुंच ही चुके हैं।
पहुंच गए। जी।
अभी सारे अगर फैक्टर्स आप देखें, जिस तरह से एफ आई के फंड आ रहे हैं, एफ आई पार्टिसिपेशन हो रहा है, एफ डी आई आ रहे हैं, जिस तरह से इस देश की इंफ्रास्ट्रक्चर चेंज हो रही है, जिस तरह लॉ एंड ऑर्डर को ईज करने की कोशिश की जा रही है, जिस तरह से बहुत सारे कॉर्पोरेट लॉज को क्लियर करने कर, की कोशिश कर रही है, जिस तरह से रेगुलेटरी एजेंसीज काम कर रही है, जिस तरह से सेबी काम कर रही है ताकि सारे चीज़ें स्मूथली हो जाए, एक यूफोरिया में जा कर के फिर क्रैश नहीं हो जाना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
तो जिस तरह से सारे checks and balances and controls डाल रहे हैं पूरी एजेंसी सारे मिल के, इस तरह से rbi काम करे, हर संस्था जो है ना इन टेंडम काम कर रही है।
हम्म हम्म
मेरे ख्याल से हम वेल पॉइज्ड हैं, ठीक है, इन्फ्लेशन कंट्रोल में है, हम वेल पॉइज्ड हैं कि अगर इस चीज़ों को सही दर दिशा में थोड़ी सी हम अगर पुश कर दें तो I think it will become, it will like a catalyst, it will act like a catalyst and we can move fast in that direction.
हम्म हम्म okay, अच्छा।
तो मेरे ख्याल से वो सारी चीज़ें हैं, हमें मेहनत करना पड़ा, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हम्म हम्म
और हमने जो मेहनत किया, हमने परिवार वगैरह सारे लोगों को सेक्रीफाइस करके ये मेहनत किया था।
हम्म
आ, मैं बहुत सारी चीज़ें तो शायद यहाँ पे बोल नहीं पाऊँगा।
नहीं, मैंने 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 बड़े नज़दीक से आपकी मेहनत को देखा है जी, क्योंकि दो हज़ार बारह तेरह से मैं भी बड़ा क्लोजली आपको देख रहा हूँ और जान रहा हूँ।
<laughs> जी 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 जी। और आपका मैं ये कह सकता हूँ कि आप भी इंटरप्रेन्योर हैं।
और
देखिए ऐसा नहीं है कि आप नहीं, मैंने भी, हम भी आपको देखे, आपकी भी उतार चढ़ाव हमने देखी है, आप भी एक लघु और मध्यम उद्योग के ही पार्ट हैं।
जी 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 जी
तो हम उनके में उनकी जो मेहनत है और उनका जो फायर रहता है बिजनेस हमने देखा है, तो हम लोग एक दूसरे को काफ़ी नज़दीक से देखे हैं। तो आपने मेरी जर्नी देखी है, हमने क्या।
जी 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 अजय जी, क्या लगता है आपको, क्योंकि मैंने बड़ा क्लोजली कुछ एक एसएमईज के ओनर से बात की, कुछ प्रमोटर से बात की, तो उनमें एक फियर रहता है। वो फियर क्या है? वो फियर ये है कि जी अगर कोई इन्वेस्टर आएगा उसको हम हिस्सेदारी दें, पहले तो हिस्सेदारी क्यों दें, एक दूसरा हमारा पुश्तों से चला आ रहा काम है, तीसरा सबसे बड़ा उनका फियर है कि यार ओनरशिप ना चली जाए हमारी, आज पच्चीस परसेंट देना पड़ेगा, कल हो सकता है कि इक्यावन परसेंट की हिस्सेदारी वो ले जाए, ठीक है, तो जब भी दूसरी बार पैसे की ज़रूरत पड़ेगी तो ये एक प्रॉब्लम। ये बड़े तीन जो मेजर रीजंस हैं, इसकी वजह से, इस फियर की वजह से कहीं ना कहीं जो SME ओनर है वो शेयर बाजार से दूरी बना लेता है और नए इन्वेस्टर को अपने साथ नहीं लेता।
देखिए, हमें जो है ना, अब आप अगर स्टॉक एक्सचेंज की बात करें तो डेढ़ सौ साल से है स्टॉक एक्सचेंज।
जी।
हमने रिलायंस का ग्रोथ देखा, इन्फोसिस का ग्रोथ देखा, विप्रो का ग्रोथ देखा, टाटास का ग्रोथ देखा, बिरलास का ग्रोथ देखा। ये ग्रोथ कहाँ से आया?
हम्म
ये ग्रोथ तो कैपिटल मार्केट से ही आया है।
बिल्कुल।
उन्होंने भी equity डाइल्यूट किया, आज भी वो कंपनी के ऑनर हैं या मैनेजिंग डायरेक्टर हैं और मैक्सिमम डिसीजंस वो लेते हैं with the help of the administration and board.
हम्म
लेकिन ग्रोथ तो वहाँ से आया।
बिल्कुल।
अगर हमें ग्रोथ का रास्ता अपनाना है तो हमारे पास क्या जरिया है? अगर आपको ग्रो करना है आपको फाइनेंसेस तो चाहिए, और अगर आपको फाइनेंसेस चाहिए तो फाइनेंसेस लाने के क्या हैं रास्ते?
हम्म बिल्कुल। हम्म
आपके पास दो ही उपाय फाइनेंस लाने के, या तो आप बैंक लोन लो और या equity फंडिंग लो।
हम्म या equity फंडिंग लो, ठीक है।
अब अगर बैंक लोन करने की भी एक लेने की भी एक लिमिट होती है, आप अपनी कंपनी के बैलेंस शीट को तो ओवर लीवरेज नहीं कर सकते हैं, और अगर ज़्यादा ओवर लीवरेज करेंगे तो कभी economy अगर डाउन टर्न पे है या economy नीचे आई या डिमांड एंड सप्लाई मिसमैच हुआ या पार्टिकुलर सेक्टर हिट हुआ, तो आपको जो है वो लोन पे करने में बहुत मुसीबत होगी।
हम्म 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 हम्म
और आप देखें विगत दस पंद्रह साल में या बीस पच्चीस साल में बहुत सारी कंपनियां लोन नहीं चुकाने के चलते एन पी ए हो गई।
बिल्कुल।
तो हम कैसे अपने आप को बैलेंसिंग रखें, कैसे अपने आप को इम्यून रखें इन सारे डिसरप्शन से?
हम्म हम्म
तो हम जो है फंडिंग को डाइवर्सिफाइड रखें, मतलब हम डेट तो ले रहे हैं लेकिन equity भी ले, ताकि हमारा डेट equity रेशियो अच्छा रहे और हमारा कैश आउटफ्लो ज़्यादा ना हो और हम विपरीत परिस्थितियों में अपनी कंपनी को सुचारू रूप से चला सकें हमारे ऊपर इंटरेस्ट और ई एम आई बर्डन इतना ज़्यादा ना हो कि हमें वो चुकाने में हमें अपनी कंपनियों से हाथ धोना पड़े।
हम्म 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 चला सकें। बिल्कुल। हम्म हम्म
इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए एक प्रमोटर को देखना चाहिए कि हम कितना डाइल्यूट करें।
हम्म
अब मिनिमम डाइल्यूशन तो पच्चीस परसेंट है, पच्चीस प्रतिशत की डाइल्यूशन करने से आप अपनी कंपनी के ऊपर से कंट्रोल तो नहीं खो सकते हैं।
हम्म बिल्कुल।
आप तो कंपनी के मालिक हैं जब तक आपके पास इक्यावन परसेंट स्टेक है।
हम्म हम्म
अब आप अगर पच्चीस सत्ताईस परसेंट डाइल्यूट करके अगर आपके पास ग्रोथ फंड आता है तो बुराई क्या है?
हम्म हम्म
उससे अपनी कंपनियों को ऊंचाइयों पे लेके जाइए।
हम्म
और जितनी आपकी कंपनियां ऊंचाइयों पे जाएगी उतने आपके बारे में लोगों की सोच अच्छी होगी, बैंक की भी सोच होगी, आपकी डेट equity रेशियो भी आप बैलेंस करते चले जाएंगे, आपकी वैल्यूएशन बढ़ेगी ज़्यादा, तो जो आप फर्दर फंड लेंगे वो आप सिर्फ तीन चार पाँच परसेंट डाइल्यूट करके ले सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वैल्यूएशन बढ़ते जाएगा, आपकी डाइल्यूशन भी घटती चली जाएगी और आपकी फंड रिक्वायरमेंट भी आती जाएगी।
राइट।
और उसके बाद ऐसा होगा कि आपको हर हमेशा पूरी तरह से equity फंडिंग के ऊपर डिपेंड नहीं रहना पड़ेगा, आप बैंक से भी फंडिंग ले सकते हो।
हम्म। हम्म।
और अगर खुदा न खास्ते आपकी कंपनी बहुत बड़ी हो गई तो आप अपने शेयर्स को कोलेटरल के रूप में प्लेस करके भी फंड ले सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये सारे एवेन्यू, ये सारे रास्ते जो हैं वो कैपिटल मार्केट के थ्रू जाके ही खुलते हैं।
हम्म।
तो हर हमेशा हर उद्योग को, मैं ये नहीं कहता हूँ लघु और मध्यम उद्योग के परिप्रेक्ष्य से ही नहीं कह रहा हूँ, मैं जो है बड़े उद्यमियों और बड़े उद्योगों के परिप्रेक्ष्य से ही बोल रहा हूँ कि हर कंपनियों के लिए ये ज़रूरी है कि वो अपने फाइनेंस को इस तरह से मैनेज करें, अपने equity फंडिंग और डेट फंडिंग को इस तरह से मैनेज करें ताकि वो अपने बिजनेस को ढंग से चला सकें।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब आपके लिए हमने SME प्लेटफॉर्म खोला है, नहीं तो आप तो लिस्ट नहीं हो सकते थे मेन बोर्ड से।
हम्म। बिल्कुल।
तो ये SME प्लेटफॉर्म को आप जो है पूरी तरह से हेल्प ले, पूरी तरह से इसको लीवरेज करें और अपने कंपनी को आगे बढ़ाएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये एक इसके लिए हमने SME प्लेटफॉर्म का निर्माण ये हो गया।
ये तो प्रमोटर्स की तरफ से हुआ। हाँ,
और प्रमोटर को जो है इसमें जैसे मैंने कहा कि इससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं। यही एक कारण है कि आज ग्यारह सौ कंपनियां दोनों एक्सचेंज मिला के लिस्ट हो गई।
लिस्ट हुई है।
ये जो आपने हमसे प्रश्न किया, ये प्रश्न हमने बहुत सारे प्रमोटर से सुन चुके हैं। जो मैं चालीस हज़ार प्रमोटर से मिला, ये कॉमन प्रश्न है, ये कॉमन तकलीफ है उनके, कॉमन ये है।
हम्म। हाँ, ये कॉमन है, ये कॉमन है। हाँ।
और एक जगह पे जा कर के वो भी थोड़े निस्तेज हो जाते हैं, उनके जो एडवाइजर्स हैं वो भी निस्तेज हो जाते हैं, फिर सोचते हैं चलो आगे है, लेकिन क्या वो ग्रोथ का रास्ता है?
हाँ। हम्म।
और अगर आप ग्रो नहीं करेंगे, अगर आप नहीं, आपका आपकी कंपनी में बढ़ोतरी होगी तो आप किसी दिन ख़त्म हो जाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो इससे अच्छा आप बढ़ते रहें, ना कि ख़त्म हो जाए।
बल्कि इससे उनका पोर्टफोलियो जो है वो मजबूत हो रहा है और साथ में उनकी जो मार्केट रेपुटेशन है वो मजबूत हो रही है कि एक लिस्टेड कंपनी।
सर मार्केट रेपुटेशन, एक लिस्टेड कंपनी का प्रमोटर जब अपना विजिटिंग कार्ड देता है और एक अनलिस्टेड कंपनी का आदमी <laughs> विजिटिंग कार्ड, उसमें फ़र्क आता है।
जी जी।
आप अपने विजिटिंग कार्ड में जब लिखते हो X Y Z limited company listed on the stock exchange, a listed company, सब उसका जो है ना एक अलग ही क्रेडिबिलिटी होती है, एक अलग वेट आता है उसके ऊपर, और लोगों का पर्सपेक्टिव, जो नज़रिया आप कहते हो ना, वो नज़रिया चेंज होता है।
hmm. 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 हम्म। हम्म। वो नजरिया चेंज होता है।
दूसरी, इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स भी जो होते हैं या इंटरनेशनल कंपनी जो है टैप जो करना चाहती है, वो हर हमेशा प्रीफर करती है एक लिस्टेड कंपनी को।
हम्म। हम्म।
Unlist unlisted company priority list में लास्ट होती है, क्योंकि इंफॉर्मेशन इस इस एसिमेट्री होता है, इंफॉर्मेशन उसके पास सारे नहीं मिल पाते।
हम्म। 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 हम्म।
यहाँ तो आपकी लिस्टेड कंपनी है, सारे इंफॉर्मेशन आपके जो है वो पब्लिक डोमेन में है, या गवर्नमेंट बिजनेस में यह है और आपकी क्रेडिबिलिटी है तो हर हमेशा फर्स्ट प्रायोरिटी आपको मिलेगी।
चाहे गवर्नमेंट बिजनेस लेना हो या इंटरनेशनल बिजनेस लेना हो। हाँ। हम्म।
तो स्टॉक एक्सचेंज में लिस्टिंग कर जो है, मैं हर हमेशा बोलता हूँ, वो एक प्रमोटर के हाथ में ब्रह्मास्त्र है जो आपके सारे दरवाजे को खोल देती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसलिए मैं बारंबार उनको जो है ना विनती करते रहता हूँ, उनको समझाते रहता हूँ, उनको प्रेरित करते रहता हूँ कि भाई आपके लिए ये दरवाज़ा हमने खोला है, बड़ी मेहनत से बनाई है, बहुत सेक्रीफाइस करके आप लोगों के लिए बनाई है, तो आप इसका लाभ, आप इससे लाभान्वित नहीं होंगे तो फिर कौन होगा लाभान्वित, और आप लाभान्वित होंगे तो देश लाभान्वित होगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। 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 लाभान्वित होगा, बिल्कुल। ये तो प्रमोटर साइड से है।
जी जी
अब जो इन्वेस्टर्स आते हैं, जैसे एच एन आई इन्वेस्टर्स की हम बात करते हैं, बहुत सारे एच एन आई इन्वेस्टर्स को हमने देखा है कि उनको ना रिटर्न बड़ी जल्दी चाहिए।
जी जी जी।
अच्छा, स्टॉक मार्केट के अंदर में आदमी और I P Os के अंदर आदमी पैसा इस वजह से लगाता है कि यार इसमें से ना रातों रात कुछ निकाल करके और कुछ कमाई करके और एग्जिट कर जाओ। तो ये जो प्रोस्पेक्ट है, अच्छा इसका हमने एक नेगेटिव पॉइंट भी देखा है कि कोई एच एन आई क्लाइंट्स अगर इंट्रोड्यूस हुए, वो अगर कंपनी का हिस्सा बने, तो उनको तो चाहिए कि भाई कंपनी तो फटाफट रातों रात सोने के अंडे देने लग जाए और वो प्रॉफिट जो है उनके पास में जाता जाए, जो उन्होंने इन्वेस्ट किया वो भी निकले, प्लस उनकी हिस्सेदारी भी कंपनी के अंदर बनी रहे और रिटर्न भी ज़बरदस्त आ जाए।
देखिए, स्टॉक मार्केट के जो इन्वेस्टर्स होते हैं ना, वो अलग ढंग के इन्वेस्टर्स होते हैं।
हम्म।
वो इन्वेस्टर्स सिर्फ शेयर्स लेते हैं, उनके अंदर में कोई ऐसी जो है हर रोज़ हर दिन जो है उनकी ऐसी कोई दखलंदाजी होती नहीं है, कोई इंटरफेरेंस होती नहीं है।
हम्म।
तो स्टॉक मार्केट के इन्वेस्टर्स हाँ ज़रूर ये एक्सपेक्ट करते हैं कि उन्होंने जो फंड दिया है कंपनी में, उसका जो है जो उन्होंने रीजन दिया है प्रॉस्पेक्टस में, उसके अनुसार डिप्लॉयमेंट हो, उसका फंड डाइवर्जन ना हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसके लिए तो रेगुलेटर्स भी और इन्वेस्टर्स भी हर हमेशा जो है अलर्ट भी रह, रहते हैं और अलर्ट रहना भी चाहिए, ठीक है।
हम्म।
उनसे बार बार इंफॉर्मेशन भी इसलिए मांगा जाता है। अब इन्वेस्टर्स पर्सपेक्टिव से इन्वेस्टर्स जो है ना वो रियली इन्वेस्टर्स होना चाहिए, अपॉर्चुनिस्ट नहीं होना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल।
अब हमको इन्वेस्टर्स को मैं हर हमेशा दो चीज़ में उसको डिवाइड करता हूँ, आप अपॉर्चुनिस्ट हैं कि इन्वेस्टर्स हैं।
हम्म। हम्म।
अगर आप रियल सेंस में इन्वेस्टर्स हो तो आप कंपनी के ऊपर रिसर्च करो, क्योंकि आपका हार्ड अर्न money उस कंपनी में जा रहा है, इन्वेस्ट हो रहा है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
हम तो रेगुलेटर्स हैं, हम तो हर हमेशा चाहें ये ध्यान रखेंगे कंपनी जो है पूरी ढंग से सुचारू रूप से काम करे, सारी इन्फॉर्मेशन डिस्क्लोज करे।
हम्म।
price जो है इन्वेस्टर्स के डिमांड एंड सप्लाई पे डिपेंड करता है, वो मार्केट प्ले है, बाकी जो सर्किट फिल्टर्स वगैरह तो हम डालते हैं, बट इन्वेस्टर्स जो है ना वो इन्वेस्टर्स होने चाहिए कि भाई आप कंपनी पे पूरी रिसर्च करो, उसकी रिपोर्ट निकालो, इन्वेस्ट रहो, लॉन्ग टर्म में इन्वेस्ट रहो।
हम्म। हम्म
उससे क्या है, आपका भी आपके भी फंड में ग्रोथ होगा, कंपनी में भी ग्रोथ होगा।
हम्म
वो इन्वेस्टर चाहिए जो आज डाला और कल मुझे इतना रिटर्न मिल जाए परसों, वो इन्वेस्टर्स नहीं है।
हम्म
ठीक है, तो ऐसे लोगों को कभी कभी इशू भी आते हैं, कभी कभी प्रॉब्लम आते हैं, क्योंकि आप हाई एक्सपेक्टेशन से जब फॉल करते हो तो फिर वो मार्केट को भी डिस्टर्ब करता है।
हम्म हम्म
तो मेरे ख्याल से इन्वेस्टर्स को मैं हर हमेशा कहता हूँ कि इन्वेस्टर्स को जो है ना इन्वेस्टर्स बन के रहना चाहिए।
क्या SME कंपनीज को मैनिपुलेट करना आसान है?
देखिए, इन बातों पे तो मैं ज़्यादा नहीं बोल पाऊँगा कि मैनिपुलेट करना आसान है कि नहीं आसान है, क्योंकि देखिए हमने वो भी समय देखा है जहाँ पे चार करोड़ तीन करोड़ का भी इशू सब्सक्राइब नहीं हो रहा था।
हम्म हम्म
आज हम देख रहे हैं कि इन्वेस्टर्स की जो नंबर ऑफ इन्वेस्टर्स है, पहले हर कंपनी में कितना इन्वेस्टर होता था दो हज़ार बीस तक, SME कंपनियां जो लिस्टेड होती है बीस इन्वेस्टर, तीस, चालीस, पचास, मैक्सिमम सौ इन्वेस्टर्स तक ख़त्म हो जाते हैं, उससे ज़्यादा नहीं होते थे।
हम्म अच्छा।
अगर आज इन्वेस्टर्स बेस देखें SME कंपनियां जो लिस्टेड है, चाहे वो SME प्लेटफॉर्म पे या मेन बोर्ड पे है, आज एक एक कंपनी में हज़ार हज़ार, दो दो हज़ार, पाँच पाँच हज़ार इन्वेस्टर्स हैं।
हम्म
इशू साइज भी ऑन एन एवरेज बढ़ते जा रहा है, जो तीन चार करोड़ पे था आज पैंतीस से चालीस करोड़ का एवरेज इशू पे बढ़ गया है।
बिल्कुल।
अब डिमांड इतना है, इन्वेस्टर्स की रुझान जो है वो SME कंपनियों पे ज़्यादा हो गई है।
हम्म हम्म
तो ये डिमांड एंड सप्लाई जो है जिस डायरेक्शन में काम करेगा उस हिसाब से कंपनियों की जो है price अप या डाउन होगी।
हम्म
उसके अलावा हमने जो SME प्लेटफॉर्म पे एक चीज़ देखा है, और मेरे ख्याल से देखिए ओवर सेंसिटिव टू price किसी भी इन्वेस्टर के लिए होना या कोई भी व्यक्ति अगर इस कार्य में, मेरे ख्याल से मैं हर हमेशा बोलता हूँ कि जो भी मार्केट से एसोसिएटेड होते हैं उनको मन से साफ होना चाहिए और पायस होना चाहिए और अच्छा काम करें। और कोई मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहा है तो उसको तो जितना आप डिसोसिएट करें और दंड दे सके वो भी कम है।
हम्म
ठीक है, तो इस तरह की चीज़ें अगर कभी भी किसी के ध्यान में आती है, रेगुलेटर के ध्यान में आती है, वो एक्शन लेंगे और लेना भी चाहिए।
ठीक है।
लेकिन आज जो हम तथ्य क्या है, तथ्य ये है, ऑन ग्राउंड तथ्य ये है कि SME प्लेटफॉर्म के प्रति जागरूकता अपरंपार है।
हम्म
SME प्लेटफॉर्म पे इन्वेस्टर्स की संख्या काफ़ी ज़्यादा हो गई है, डिमांड काफ़ी ज़्यादा है।
हम्म हम्म
लेकिन आपके प्लेटफॉर्म के माध्यम से मैं हर हमेशा अभी भी इन्वेस्टर्स को बोलूँगा कि आप जब भी किसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो जस्ट बिहेवियरल इन्वेस्टमेंट ना करें।
हम्म हम्म
एक बिहेवियरल इन्वेस्टमेंट नहीं है कि सब भाग रहा है तो हम भी उस भीड़ में भाग जाएं।
बिल्कुल।
आप कंपनियों के समीक्षा करें, अगर आपको लगता है कंपनी सही है तो ही आप इन्वेस्टमेंट करें, अन्यथा उससे दूर रहें।
हम्म हम्म बिल्कुल।
मैंने क्योंकि SME प्लेटफॉर्म को बनाया है, मैं इसका दुर्दशा होते तो नहीं देखूंगा।
हम्म बिल्कुल ठीक बात है।
तो ये SME प्लेटफॉर्म पे मैं हर इन्वेस्टर से आपके प्लेटफॉर्म के माध्यम से ये कहना चाहूँगा कि आप हर हमेशा सजग रहें, कंपनियों पे प्रॉपर रिसर्च करें, ढंग से इन्वेस्टमेंट करें, और अगर आपको लगता है कि उस कंपनी में इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए तो आप उससे परे रहें।
हम्म हम्म
भले भले दुनिया की कोई भी ताकत आकर के आपको बोले कि भाई इसमें पैसे डाल दो आपका डबल हो जाएगा या ट्रिपल हो जाएगा, लेकिन अगर वो कंपनी आपको अच्छी ना लग रही हो तो आप उससे दूर रहें।
हम्म हम्म एक SME IPO के अंदर में क्या आपको लगता है जिस तरीके से मेन बोर्ड की जो लिस्टेड कंपनीज हैं उनका जो ग्रे मार्केट साइज है वहाँ भी ये ट्रेड होती हैं, और वो ट्रेड साइज जो है आपका मेन बोर्ड के ऊपर जो ट्रेडिंग है, जो वॉल्यूम है, उससे कई गुना ज़्यादा है। सिमिलरली SME आईपीओज जब अब लिस्ट होने लगे हैं तो ये भी कुछ कुछ शुरुआती दौर के अंदर में ग्रे मार्केट के अंदर भी ट्रेड होने लगे हैं। इसको आप किस नज़र से देखते हैं?
देखिए, जब भी कोई प्लेटफॉर्म, ये तो मतलब समझिए कि बहुत बड़ी बात हो गई है कि कोरोना के बाद जो है आप एक ट्रेंड देखें। देखिए, इसको दो परिप्रेक्ष्य में देखना पड़ेगा।
हम्म
दो हज़ार बीस तक कितने इन्वेस्टर्स थे? दो करोड़।
हम्म
एक्टिवली ट्रेड कितना करते थे? वन टेंथ पकड़ लिए, बीस लाख के आसपास ट्रेड करते होंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
बाकी तो अलगो चलता था, एच एफ टी ट्रेड्स होते थे, आर्बिट्राज होता था, वो सारी चीज़ें होती थी।
हम्म हम्म
उसको हम मैं इन्वेस्टमेंट कैटेगरी से नहीं जोड़ता हूँ, वो तो अपनी जो है
ठीक है
आर्बिट्राज है और जॉबिंग चलती है।
ठीक है।
तो हार्डली जो थे पंद्रह से बीस लाख इन्वेस्टर जो थे वो मार्केट में एक्टिव हुआ करते थे ऑन डेली बेसिस पे।
हम्म
आज का सिचुएशन क्या है?
हम्म
अब आप इस सिचुएशन को तीन तरह से देखिए।
हम्म
एक समय वो था जब अगर एफ आई पाँच सौ करोड़ का या दो सौ करोड़ का माल बेचती थी तो मार्केट वर्टिकल फॉल होता था।
बिल्कुल।
आज एफ आई माल बेचती है तो भी हमारे पास Fund है नहीं साहब, रिटेल ही नहीं है।
The retail investors. हाँ।
रिटेल की जो ताकत बढ़ी है वो तो बढ़ ही गई है कि आज दो करोड़ से हम बारह तेरह करोड़ के इन्वेस्टर्स पे पहुंच चुके हैं, वो एक है।
हम्म हम्म
दूसरा क्या है, हमारी खुद की म्यूचुअल फंड की एसेट अंडर मैनेजमेंट जो आज के दिन में छप्पन लाख करोड़ सत्तावन लाख करोड़ के आसपास पहुंच चुकी है, जो एक बहुत बड़ा बैलेंसिंग फैक्टर काम कर रही है।
अच्छा। अच्छा। हम्म
इसमें एस I P ने एक बहुत बड़ा किरदार निभाया है।
हम्म
तो अगर ये बैलेंसिंग एक्ट देखिए तो यहाँ हो गया है, ठीक है।
हम्म
इसमें से बहुत सारे इन्वेस्टर्स किधर शिफ्ट कर गए हैं, SME प्लेटफॉर्म की तरफ भी शिफ्ट किए हैं।
हम्म
तो ये इन्वेस्टर्स बेस जो है बहुत बड़ा बन गया।
हम्म
दूसरी, अगर आप टाइम पीरियड देखिए, पहले हम टी प्लस सिक्स में सेट लिस्टिंग होती थी, आज टी प्लस थ्री में लिस्टिंग होती है।
हम्म।
पहले आपका टी प्लस फोर पे फंड रिलीज होता था, आज टी प्लस वन के एंड तक फंड आपका रिलीज हो जाता अगर आपको शेयर्स अलॉट नहीं हुए तो।
हम्म। हम्म।
तो क्या हो रहा है कि एक जो बहुत बड़ा पूल है वो टी प्लस वन को रिलीज होता है, उनके पास फिर उतने फंड आ जाते हैं दूसरे I P O में लगाने के लिए, और ये रोटेशन पे चलता रहता है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो ग्राउंड रियलिटी क्या है, फैक्ट्स क्या है, ये सारे फैक्ट्स हैं जो एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहे हैं आज के दिन में स्टॉक मार्केट को स्टेबलाइज करने में और उनके शेयर price में मोमेंटम रखने में।
हम्म। हम्म।
तो ये चीज़ें हो रही है आज के दिन में। मार्केट एक अलग दिशा पकड़ लिया, एक अलग डायरेक्शन पकड़ लिया। मैं तो हर हमेशा एक चीज़ बताता हूँ कि कैपिटल मार्केट जो है ना अंतहीन है।
हम्म।
आप इसको किसी एक बाउंड्री में जो है ना एक दायरे में बांध नहीं सकते हो।
हम्म।
आप ये बार बार कह सकते हो अभी इन्फ्लेशन कम हो गया, अभी ये हो गया, अभी वो हो गया, आप उसके लिए लॉजिक डाल सकते हो।
हम्म।
लेकिन हमने देखा कितनी बार वो लॉजिक भी फेल हो जाती थी, मार्केट गिर जाती थी।
हम्म।
आज आप जो भी लॉजिक हो, लेकिन मेन क्या है, बहुत ही बड़ा एक जो बढ़ गए जो कैपिटल मार्केट में आ गया।
हम एक छोटा सा एक राउंड लगाते हैं आ, सुपर फास्ट का, तो आपने जल्दी जल्दी से उनके जवाब देने हैं।
हम्म
ऐसे तीन बातें जो SME IPO को ध्यान में रखनी चाहिए
किस परिप्रेक्ष्य में? इन्वेस्टर्स इन्वेस्टर्स को हर हमेशा ये देखना चाहिए कि वो कंपनी किस सेक्टर में है, ईयर ऑन ईयर क्या ग्रोथ हो रहा है उसमें, उसकी प्रॉफिटेबिलिटी क्या है, और कंपनी में जा कर के वो, वो जो है प्रमोटर्स से भी बात करे और प्रमोटर्स के को समझे कि वो आगे क्या करना चाहते हैं।
इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से। हम्म। हम्म।
इन चीज़ों को ध्यान में रख करके और क्या वैल्यूएशन पे कंपनी अपनी IPO लेकर के आ रही है, इन पांच चीज़ों को उनको हर हमेशा ध्यान में रखना चाहिए।
हम्म। हम्म SME IPO में आ, कंपनी की ओनरशिप जाने का खतरा सबसे ज़्यादा रहता है।
ये निराधार है,
स्कूल करिकुलम में शेयर बाजार भी सब्जेक्ट के तौर पर बनाया जाना चाहिए, इससे फाइनेंशियल लिटरेसी आएगी।
ये सही है।
तो इसके लिए कोई काम कर रहे हैं हम?
हम तो काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन देखिए हमने क्या किया था, जब स्टॉक एक्सचेंज जो दोनों स्टॉक एक्सचेंजेज हैं उन्होंने इन्वेस्टर अवेयरनेस की मुहिम चलाई हुई है, और कुछ लोग हैं जो यूट्यूब और डिफरेंट चैनल्स के माध्यम से भी इन्वेस्टर लिटरेसी का प्रोग्राम कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये ग्राउंड पे चल रहा है, हालांकि करिकुलम में नहीं डाला गया है अभी, बट ये प्रोग्राम्स चलते रहते हैं। काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टर अवेयरनेस पे जोर दिया गया है। दोनों एक्सचेंजेस तो कर ही रहे हैं, इसके अलावा बहुत सारे लोग हैं जो अपने अपने तरह से करते हैं।
अच्छा,
इसके अलावा बहुत सारे लोग जो है फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस पे भी क्लासेस ले रहे हैं। बहुत सारे लोगों ने क्लास खोल के रखा है।
क्योंकि अगर स्कूल लेवल के ऊपर ही इनको फाइनेंशियल लिटरेसी से अवगत करवाया जाए तो जो लिटरेसी।
नहीं, ये अच्छा अच्छी बात है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ, मैं बहुत सारे लड़कों से विगत तीन सालों में दो हज़ार बीस के बाद जो मार्केट में जो तेज़ी आई, मैंने लास्ट दो साल में मैंने देखा है सत्रह साल, अठारह साल, उन्नीस साल के लड़कों को कैपिटल मार्केट में बहुत रुचि लेते हुए, और वो रिसर्च रिपोर्ट्स बनाते हैं, वो फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो मेरे ख्याल से शिफ्ट तो ऑलरेडी उस डायरेक्शन में हो गया है।
हम्म
अगर हम उसको और लोअर लेवल पे लेके आना चाहते हैं, जहाँ पे हम सिर्फ बेसिक्स डालें, तो हम स्कूल लेवल पे बेसिक्स वो जो है वो उसको डालते हुए धीरे धीरे अवेयरनेस क्रिएट कर सकते
क्रिएट कर सकते। ऐसे तीन कारण बताएं जिनसे SME कंपनी ओनर्स ये तय कर पाएं कि उन्हें IPO लाना चाहिए।
हैं। मेरे ख्याल से हर SME प्रमोटर को IPO लाना चाहिए।
हम्म
जिसमें मैंने अभी जब हम वार्तालाप कर रहे थे कुछ समय से, तो हमने ये बोला था कि आपकी जो है एक ही सोर्स ऑफ फंडिंग के ऊपर डिपेंडेंसी जो है वो घातक सिद्ध हो सकती है, ओवर लीवरेज जिसको कहते हैं।
हम्म
तो आप equity का दरवाज़ा खोलें ताकि आप ग्रोथ करें। एक एंटरप्रेन्योर को क्या होना चाहिए? ग्रोथ ओरिएंटेड होना चाहिए, तभी तो वो जिंदा रहेगा, सस्टेनेबल उसकी बिजनेस रहेगी।
हम्म
और ग्रोथ ओरिएंटेड होने के लिए आपको, और ये SME प्लेटफॉर्म एक बहुत बड़ा बून के रूप में आया है, एक बहुत बड़ा समझिए उनके लिए जो है अपॉर्चुनिटी है जिसको वो हर हमेशा एक्सप्लोर करें।
हम्म share bazaar कैसीनो है, यहाँ पैसा लगाने वाला हमेशा हारता है।
नहीं, ऐसी बात नहीं है। हम तो कहते हैं कि हर हमेशा जब भी हम स्टॉक एक्सचेंज में जाते हैं तो हम ये कहते हैं this is a temple of wealth creation.
हम्म
देखिए, आप इसको मैं आपको एक बड़े सहज रूप से कह सकता हूँ कि आज के दिन में न्यूक्लियर बम भी है, एटॉमिक बम है, आप उसको जो है पॉजिटिव चीज़ों के लिए यूज़ कर सकते हैं या आप पावर जनरेशन के लिए भी यूज़ कर सकते हैं।
हम्म
हर हमेशा जो चीज़ों को यूज करता है ना, उस पर डिपेंड करता है कि वो जो अपने चारों तरफ का एटमॉस्फेयर वो कैसा बना रहा है।
हम्म
अगर वो कैस, कैसीनो की तरह उस अपने पैसे को यूज़ करना चाहता है तो कैसीनो है, और अगर वो वेल्थ क्रिएशन करने के लिए जाता है तो वेल्थ क्रिएशन। स्टॉक एक्सचेंज क्यों बना?
हम्म
स्टॉक एक्सचेंज इसलिए बना ताकि वो प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर सके जो जिनको पैसे चाहिए और जिनके पास एक्सेस money है वो डिमांड एंड सप्लाई को मैच करने के लिए।
हम्म
हमारे पास इतने सारे प्रमोटर्स हैं, उनको पैसे कौन प्रोवाइड करेगा? खाली उनको बैंक फंडिंग पे तो डिपेंड नहीं रहना या डेट फंडिंग पे तो। तो ये एक जरिया है जिसके थ्रू उनको equity फंडिंग दिया जा सके।
हम्म
लेकिन एट the same time जो इन्वेस्टर्स है वो ज़िंदगी भर के लिए तो नहीं रह सकते हैं, तो उनको एग्जिट या एंट्री देने के लिए ये सेकेंडरी मार्केट बनाया।
हम्म
तो एक्चुअल लॉजिक जो स्टॉक एक्सचेंज बनने का था वो यही था, यही हर हमेशा रहेगा।
हम्म लेकिन सेबी मानती है दस में से एक व्यक्ति ही शेयर बाजार से पैसा बनाता है, आप क्या मानते हो?
देखिए, मैं आपको बार बार कहता हूँ, देखिए हम स्टॉक मार्केट दो चीज़ों से चलता है, एक ग्रीड और एक फियर।
हम्म
जो भी व्यक्ति इसमें फंसेगा वो पैसा खोएगा।
हम्म हम्म।
और मैक्सिमम टाइम लोग इसमें फंस जाते हैं, खोने का टाइम।
हम्म
लेकिन अगर आपने वो दरवाज़ा बंद कर दिया और इन्वेस्टमेंट का दरवाज़ा हमेशा खोल के रखा हुआ है और आप जो है प्रॉपर रिसर्च करके पूरी तरह से एनालिसिस करके वैल्यूएशन देख के इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो मेरे ख्याल से खोने के चांसेस कम हैं।
हम्म हम्म SME सेगमेंट में कितनी कंपनियां अब तक मेन बोर्ड में जा चुकी हैं?
अगर दोनों स्टॉक एक्सचेंज को मिला के कर ले तो मेरे चार सौ कंपनियां मेन बोर्ड में जा चुकी हैं। चार सौ से साढ़े चार सौ, मेरे को एग्जैक्ट फिगर नहीं पता, लेकिन between four hundred to four hundred fifty कंपनियां मेन बोर्ड पे जा चुकी हैं।
दो हज़ार तीस तक आप क्या मानते हैं SME सेगमेंट में कितनी कंपनियां लिस्ट हो चुकी होंगी और इसका कैपिटलाइजेशन कितना हो चुका होगा?
देखिए, आज के दिन में दोनों स्टॉक एक्सचेंज मिला करके मार्केट कैपिटलाइजेशन अप्रोक्सीमेटली साढ़े तीन हज़ार करोड़, साढ़े तीन लाख करोड़ है, ठीक है।
हम्म
अगर यही चला तो मेरे ख्याल से दो हज़ार तीस तक आप पाँच हज़ार एस एम ईज लिस्टेड पाएंगे, जिसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन मेरे ख्याल से पंद्रह से बीस लाख करोड़ रुपए होनी चाहिए।
हम्म पंद्रह से बीस लाख करोड़ आप मानते हैं, यानी कि यहाँ से फाइव टाइम्स की आप growth.
Five times five thousand S M Es list हो जाएगी, मेरे ख्याल से twenty five twenty to twenty five lakh crore का मार्केट कैपिटलाइजेशन बन सकता है। ये यहाँ पे है, हमने कंपनियों को में चेंज होते हुए देखा।
हम्म
हमने जिस कंपनी को दो हज़ार चौदह में लिस्ट कराया था बीस करोड़ की वैल्यूएशन पे, जिसकी टर्नओवर दस करोड़ थी और प्रॉफिट एक करोड़ थी, आज उस कंपनी की टर्नओवर एक सौ सत्तर करोड़ की है, प्रॉफिट तिरसठ करोड़ की है, सिक्सटी थ्री करोड़ की।
हम्म हम्म हम्म
तो आप समझिए कितना बड़ा इवोल्यूशन आया।
हम्म
अगर इसी तरह अच्छी कंपनियां आती जाएगी जो कैपिटल मार्केट से फंड ले करके उसको जेन्युइनली ग्रोथ करेगी, तो मेरे ख्याल से वहाँ पहुँचने में कोई दिक्कत नहीं थी।
हम्म आपने जेन्युइनली शब्द का यहाँ पे प्रयोग किया, क्या कभी आपका एक्सपीरियंस ऐसी कंपनियों से भी हुआ है जिन्होंने जो शॉर्ट टर्म के लिए लिस्ट होने के लिए आई, बोगस कंपनियां बनी और बोगस कंपनियां आकर के लिस्ट हुई और लिस्ट होने के बाद में वो गायब?
हम्म देखिए, ऐसा तो क्या है, आप उसको हम इस तरह से नहीं कह सकते हैं।
क्या कुछ ऐसा एक्सपीरियंस है?
कभी कभी क्या होता है कि आप कंपनी लिस्ट होती है लेकिन डिस्ट्रप्शंस हो जाते हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम आते थे, अचानक प्रमोटर को कुछ हो गया, ऐसी चीज़ें हो गई, वो कंपनी डिक्लाइन पे चली जाती है और फिर वो डिफंक्ट कंपनी हो जाती है।
हम्म हम्म
तो ऐसे तो आए हैं, कोविड में बहुत कुछ कंपनियां इम्पैक्ट हो गई जिसमें ऐसे हुआ, दो चार कंपनियां पहले भी आई थी उसमें भी ऐसी परेशानियां हुई थी।
हम्म हम्म
तो ऐसे तो होते हैं, आपको मान के चलना पड़ेगा, ये कैपिटल मार्केट का ये रिस्क फैक्टर आपको पकड़ के चलना पड़ेगा।
हम्म
और वो ऐसा नहीं है कि खाली SME प्लेटफॉर्म को लेके है, वो मेन बोर्ड का भी हिस्सा है। तो ये पूरा कैप स्टॉक पूरा कैपिटल मार्केट का ये हिस्सा है जिसमें चीज़ें होती हैं।
हम्म
हमने बॉन्ड्स को डिफंक्ट होते हुए देखा है, ठीक है।
हम्म
हमने पहले गवर्नमेंट बॉन्ड्स भी आए थे जब एक टाइम स्टेट गवर्नमेंट ने इशू किया था, वो भी डिफंक्ट हो गए, लोगों के पैसे डूब गए।
हम्म
इंटेंशन तो ऐसा नहीं था, इंटेंशन था अच्छे काम करने का, अच्छी रूप से करने का।
हम्म
तो मैक्सिमम तो ऐसा ही लगता है ऑन फेस ये कंपनियां अच्छा काम करने के लिए, पैसे जुटाने के लिए आई है और यहाँ से आगे बढ़ना चाहती है, लेकिन ओवर the time आप इतना उनके ऊपर जो है ध्यान नहीं रख पाते हैं, तो ऐसी घटना हो जाती है।
हम्म चूँकि बजट का सेशन शुरू हो गया है, नई गवर्नमेंट फॉर्म हो गई है, पिछले बजट में भी हमने देखा SME मेन उसके ऊपर पे था, टास्क पर था। अभी सरकार से आपको क्या लगता है ये जो बजट आएगा, क्योंकि बजट सेशन शुरू हो चुका है और ये जो बजट आएगा इसमें SME के लिए क्या कोई खास पिटारा खुल सकता है? क्योंकि फाइव ट्रिलियन डॉलर की economy को टच करना इस रिजीम के अंदर में वो पहला इनका एक टारगेट है और विकसित भारत की तरफ मूव करने के लिए। और सबसे बड़ी बात जो हम यहाँ पर नोटिस कर रहे हैं कि आप रोजगार कैसे डेवलप करोगे, रोजगार डेवलप करने के लिए और जो सोर्स है वो SME दूसरा सबसे बड़ा सोर्स है जो आपको रोजगार प्रोवाइड कर रहा है। तो इन सारों को अगर हम देखते हैं तो ये सारी चीज़ें इसके बीच के अंदर हमें SME में मिलती हैं। तो उस प्रोस्पेक्ट से आप इस बजट को किस नज़र से देखते हो?
नहीं, देखिए गवर्नमेंट का हर हमेशा फोकस एसएमईज पे रहा है।
हम्म
अगर आप देखें विगत पाँच छः सालों में हर हमेशा गवर्नमेंट का फोकस डायरेक्टली या इनडायरेक्टली SME पे रहा है।
हम्म
बहुत सारी चीज़ें वो बजट में अनाउंसमेंट कर देते हैं, बहुत सारे नहीं भी करते हैं।
जी।
अगर आप देखें तो C G T M S M E scheme में उन्होंने दो करोड़ से पाँच करोड़ किया था, वो बजट में नहीं किया था, बाद में उन्होंने कर दिया।
हम्म
जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है बजट के अलावा भी, वो है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस।
हम्म
मेरा ये मानना है कि जितने भी मैक्सिमम जितने भी अप्रूवल्स आते हैं उनको लिए वन विंडो आप कर दो या मैक्सिमम दो तीन विंडो करो, ताकि अप्रूवल्स जितने भी हैं वो फास्ट हो जाएं।
हम्म हम्म हम्म
एक बार आप वो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस पे ले आएंगे, मेरे ख्याल से बहुत सारी समस्याएं उनकी जो है दूर हो जाएगी।
हम्म
उसके अलावा जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट जो price सेंसिटिव हैं, जिसमें एसएमईज को इम्पैक्ट आ सकते हैं, उसको हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं बाय इम्पोजिंग ड्यूटी और रिलैक्सिंग ड्यूटी, उस पर ध्यान देना। इसके अलावा मेरा ये मानना है कि अगर SME में कोई equity फंडिंग आती है, कहीं से भी equity फंडिंग आती है, तो उसमें कुछ जो है आ, जो इन्वेस्ट करता है उसमें उसको इनकम टैक्स में जो है कुछ रिलैक्सेशन मिलना चाहिए कि अगर उसने इतना इन्वेस्टमेंट किया है तो जो आ, अंदर एल टी सी जी आ रहा है उसके अलावा भी एक छोटा सा उनको जो है
हम्म ये इंसेंटिव के तौर के ऊपर में मिलना चाहिए।
इनकम टैक्स में हाँ इनकम टैक्स में इंसेंटिव होना चाहिए, जिससे जो है फंड का डिप्लॉयमेंट जो है इन कंपनियों में अच्छे से हो सके।
हम्म आ, क्या लगता है जैसे SME सेगमेंट की अगर हम बात कर रहे हैं तो बहुत सारे लोग ये भी जानना चाहते होंगे अगर SME की तरफ वो कदम बढ़ाते हैं, उनके दो तीन बड़े जेन्युइन से क्वेश्चन होते हैं। पहला, ओनरशिप के ऊपर हमने डिस्कस कर लिया। दूसरा, क्या खर्चा आएगा, और अगर उसके पास ये SME को लिस्ट करने के लिए खर्चा नहीं है तो उसका अरेंजमेंट कहाँ से हो सकता है?
देखिए, सबसे पहले एसएमईज के ऊपर इतना कॉस्ट बर्डन नहीं आता है, ये एक मिथ है।
हम्म
हमने उस मिथ को बहुत कम किया जिसके चलते ये इतनी सारी कंपनियां लिस्ट होती है।
हम्म
देखिए, जो भी कॉस्ट आता है, जो भी कॉस्ट आता है, समझिए जैसे जितनी IPO साइज होगी उसके अनुसार कॉस्ट ऊपर या नीचे होता है, लेकिन वो कॉस्ट का ना सिर्फ फिफ्टीन परसेंट जो है वो भी तीन स्टेज में till the time of listing उनको देना है।
हम्म अच्छा, ठीक है। हम्म अच्छा, I P O. हम्म अच्छा,
Only fifteen percent of the cost, that also in three stages,
okay, five percent each stage अगर हम hmm
five percent at each stage, rest eighty five percent only when the fund comes.
Okay,
तो हमने देखा out of pocket expenses ten to fifteen lakh rupees से ज़्यादा आते हुए नहीं, ठीक है।
अच्छा अच्छा,
तो अगर पंद्रह से बीस लाख रुपए का जो है हमने देखा है, अगर आप तीन स्टेज में दे सकते हो then it's not any issue.
हम्म
The rest of the expenses जो है वो IPO के बाद आता है। तो आप यही समझिए कि fifteen to sixteen underwriting वगैरह सब IPO के बाद है।
ठीक है।
ये भी जो मैं कह रहा हूँ ओनली कंप्लायंस कॉस्ट, जो कंप्लायंसेस करने हैं, सारी चीज़ें करनी है, कंप्लायंस एजेंसीज को देना है, जो पीयर रिव्यू ऑडिटर्स को देना है, जो ड्यू डिलीजेंस के लिए लेना, वो पैसे सिर्फ चार्ज करते हो, वो उसके अलावा नहीं।
हम्म ओके, हम्म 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 क्या ऐसे भी कोई लिमिटेशन है कि कंपनी इतने साल पुरानी होनी चाहिए या ये प्रॉफिट्स होने चाहिए?
जी वो है वो है हमने जो अभी नियम जो चेंज हुए उसमें ये कहा गया कि कम से कम कंपनी तीन साल पुरानी होनी चाहिए, और अगर वो कन्वर्ट हुई है तो कन्वर्जन एक साल पहले होनी चाहिए, और दो साल उसमें प्रॉफिट होनी चाहिए।
हम्म हम्म अच्छा, कन्वर्जन का मतलब क्या समझे?
जैसे आप मान लीजिए प्रोप्राइटरशिप है या पार्टनरशिप है या एल एल पी है, ऐसा नहीं हो सकता कि आज आपने कन्वर्ट किया और कल आप फाइलिंग कर दिए।
ओके, अच्छा,
तो बी एस ई ने वो नियम चेंज कर दिया।
प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के ऊपर भी सेम अप्लाई?
प्राइवेट लिमिटेड में नहीं, अगर आप पार्टनरशिप, प्रोप्राइटरशिप या एल एल पी हैं तो आप कन्वर्जन के एक साल के बाद ही अपनी कंपनी को लिस्ट करा सकते हैं।
अच्छा, ओके।
तो ये ही सिर्फ गाइडलाइन। अगर आप प्राइवेट लिमिटेड तीन साल पुरानी आप आ सकते हैं, आप निमंत्रित हैं, आप कंपनी को लिस्ट कराइए।
हम्म तो इसमें तीन साल के बीच के अंदर में क्या प्रॉफिट भी मायने रखता है? कितने परसेंट का प्रॉफिट?
हाँ, पिछले दो साल नहीं, परसेंट नहीं, पिछले दो साल वो प्रॉफिट मेकिंग होनी चाहिए, that's it.
Profit making. और क्या इसमें यह भी लिमिट है कि कंपनी का टर्नओवर इतना होना चाहिए या कंपनी की वैल्यूएशन इतनी होनी चाहिए तभी वो लिस्ट हो सकती है?
नहीं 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 टर्नओवर और प्रॉफिट, देखिए वैल्यूएशन हम नहीं करते हैं ना, हमने टर्नओवर के ऊपर कोई गाइडलाइन रखा है ना, हमने प्रॉफिट के ऊपर, क्वांटम के ऊपर हमने कहीं कोई गाइडलाइन नहीं देखा।
हम्म हम्म हम्म
हमने सिर्फ इतना कहा है कि तीन साल है, ये गाइडलाइन देंगे।
ठीक है।
बाकी उनको मर्चेंट बैंकर के साथ बैठ के ये तय करना है कि वो कैसे, क्या वैल्यूएशन होगा, कंपनी कैसे लिस्ट होगी, कब लिस्ट होगी।
हम्म
दूसरी चीज़ है, कि ऐसी तो, ऐसा तो नहीं है कि आपकी टर्नओवर बहुत कम है, प्रॉफिट कम बहुत कम है और आप जो कंप्लाइंसेस हैं वो करने लायक ही ना रहें, आप कंपनी सेक्रेटरी अपने पेरोल पे लेके ही नहीं आ पाएँ, उनका पैसा देने के लिए आपके पास पैसा नहीं है।
हम्म राइट। हम्म
तो कंपनी को भी समझना चाहिए कि हम किस टर्नओवर पे इतने कंफर्टेबल हैं कि जो स्टॉक एक्सचेंज के कंप्लाइंसेस हैं, लिस्टिंग करने के जो कंप्लाइंसेस हैं वो करने में सक्षम है।
हम्म
तो वो भी इंटरनल इंट्रोस्पेक्शन एसएमईज को करके फिर आना चाहिए और मर्चेंट बैंकर के पास जाना चाहिए।
हम्म यानी कि बड़ा मुझे लगता है कि काफ़ी SME के बारे में और SME के IPO के बारे के अंदर में लोगों को जानकारी मिली होगी, लेकिन इसके साथ साथ में आपकी किताब आ रही है SME के ऊपर पे, जल्द आप उसको लॉन्च करने जा रहे हैं, जुलाई के अंदर में आप इसे लॉन्च करने जा रहे हैं। उसमें मेन सब्जेक्ट आपने किसके ऊपर ज़्यादा थ्रस्ट दिया है?
ये हमारा फोकस जो है वो तो एसएमईज़ के ऊपर ही है। ये जो हमने SME प्लेटफॉर्म क्रिएशन किया एक्सचेंजेस ने, क्या कैसे हुआ ये क्रिएशन, क्या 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 इसमें परेशानियां आई, कैसे हमको मर्चेंट बैंकर्स में को कॉन्फिडेंस में लाने के लिए और प्रोमोटर्स को कॉन्फिडेंस में लाने में क्या क्या दिक्कतें आई, जब वो आए तो उन्होंने कैसे मेहनत की, कैसे वो प्लेटफॉर्म इतना बड़ा बन गया, और फिर मैंने क्या डिसाइड किया कि कब इसको हम छोड़ के आगे बढ़ें।
हम्म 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 हम्म
तो ये सारी चीज़ों पे ज़्यादा ट्रस्ट रही है। थोड़ा सा अपनी लाइफ जर्नी के बारे में डिस्कस करते हुए मैक्सिमम ट्रस्ट जो है ये इसके ऊपर हम डाल रहे हैं।
किस नाम से किताब लेकर आ रहे हैं आप?
नाम रहेगा प्रॉम, अभी तो मैं उसके बारे में बाद में करूँगा, मेरे ख्याल से वो प्रीएम्प्ट हो जाएगा, लेकिन उसके बारे में भी बात, अगली बार बात करेंगे।
अच्छा अच्छा, तो अभी नेक्स्ट पारी कहाँ खेलने जा रहे हैं आप?
देखिए, मेरा हम तो ये इकोसिस्टम के साथ कनेक्टेड रहेंगे। आ, हम कोशिश ये कर रहे हैं कि इसमें फ़ंड का जो है इन्वॉल्वमेंट और कैसे ज़्यादा बढ़ाया जाए और जेन्युइन फंड का कैसे इन्वॉल्वमेंट, तो उस स्ट्रक्चर पे काम कर रहे हैं।
हम्म
इसके अलावा जो भी एसएमईज़ को गाइडेंस चाहिए, सपोर्ट चाहिए, उनको विजिबिलिटी क्रिएट करना है, तो उसके लिए हम जो मदद कर सकते हैं उस मदद वो मदद ज़रूर करेंगे।
तो अगर कोई आपसे संपर्क करना चाहे तो वो कैसे कर सकता है आपसे संपर्क?
वो मेरे मोबाइल नंबर पे संपर्क कर सकता है।
जी अजय जी, आप हमारे स्टूडियो में आए और आपने तमाम तमाम जानकारियाँ शेयर की, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने समय निकाला, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
मुझे लगता है कि SME को लेकर के और शेयर बाजार को लेकर के काफ़ी मिथ आपके दूर हुए होंगे, और जो भी SME प्रमोटर्स इस पॉडकास्ट को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उनके बहुत सारे फंडास क्लियर भी हुए होंगे। अगर एक निश्चित तौर के ऊपर आपको एक जर्नी, ग्रोथ जर्नी अगर तय करनी है तो इस डर को छोड़ना होगा, क्योंकि डर के आगे ही जीत है। और अगर सक्सेस स्टोरी आपको अपनी खुद की लिखनी है और तय करनी है तो जो अजय जी ने आपको बताया कि यहाँ पर आपके जो विंडोज़ हैं, जो दरवाजे हैं, वो खुलते हैं कैपिटल मार्केट से। और अगर आप कैपिटल मार्केट के अंदर में पांव रखते हैं बिना डर के, एक हौसले के साथ, एक विजन के साथ में, और एक सच्चाई के साथ और ईमानदारी के साथ में, तो निश्चित तौर के ऊपर जीत आपका इंतजार कर रही है। अगले पॉडकास्ट तक नमस्कार।